हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा Game of Century. जी हाँ, इस सदी की सबसे बेहतरीन गेम जो कि खेली गई थी Donald Byrne versus Robert James Bobby Fischer के बीच में। और दोस्तों, जब ये गेम खेली गई थी 1956 में, ठीक है ना, Bobby Fischer सिर्फ 13 साल के थे और क्या बढ़िया गेम खेली थी, ज़बरदस्त थ्रिलिंग मूव है, काफ़ी एक्साइटिंग गेम है, ठीक है ना। तो हम इस गेम को डीपली एनालाइज करेंगे। सो दोस्तों, वीडियो है वो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन प्लीज़ कहीं जाइएगा मत, पूरा आप ये वीडियो देखें, आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा, ठीक है ना, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके दोस्तों प्लीज़ आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है ना। आप लाइक और कमेंट तो दे ही रहे हो दोस्तों, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन प्लीज़ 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 इस वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है ना, ताकि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर मिल सके, ठीक है। यही आपसे रिक्वेस्ट है मेरी। तो आइए शुरू करते हैं गेम। गेम में Donald Byrne जो Bobby Fischer के ओपोनेंट थे, उन्होंने खेला नाइट टू एफ थ्री और अब knight to F six, pawn to C four और आगे चल के दोस्तों गेम जो है वो ट्रांसपोज हो जाएगी तो इंटू Gruenfeld Defense. यहाँ पे खेला गया pawn to G six, knight C three, bishop to G seven और अब पॉन टू डी फोर। और दोस्तों यहाँ पे मेनली पर्पस क्या होता है ब्लैक का, क्यों वाइट को जो है स्ट्रॉन्ग सेंटर बिल्डअप करने देता है, वो इसलिए कि ये हाइपोमॉडर्न अप्रोच है। वहाँ पे क्या होता है दोस्तों कि हाइपोमॉडर्न प्रिंसिपल ये कहते हैं कि पहले आप सामने वालों को स्ट्रॉन्ग सेंटर बिल्डअप करने दो, बाद में उसी सेंटर पे धावा बोलो, मतलब जबरदस्त अटैक करो, ठीक है ना। यहाँ पे फिशर ने खेला कैसल, जबकि यहाँ पे क्वाइट पॉसिबल था कि वो डायरेक्टली यहाँ से ही Gruenfeld Defense में जा सकते थे with pawn to D five. और उसके बाद अगर पॉन कैप्चर डी फाइव जो कि मेन मूव है, knight capture D five, pawn to E four, knight capture C three, pawn capture C three. देख रहे हो वाइट का कितना ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग सेंटर है, ठीक है ना। लेकिन उसके बाद फिशर खेल सकते हैं पॉन टू सी फाइव, उसी सेंटर पर स्ट्रॉन्ग अटैक। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको Gruenfeld Defense की जो main strategy है वो आपको समझा देता हूँ, ठीक है ना, वो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आपको अगर Gruenfeld Defense खेलना है तो। यहाँ पे main strategy Gruenfeld Defense की ये होती है कि सबसे पहले तो आप अगर ब्लैक से खेल रहे हो तो वाइट के सेंटर पे ज़बरदस्त अटैक करो, ठीक है। और दूसरा कि वाइट का सेंटर में एक पास पॉन निकलेगा, ठीक है ना, उसको प्रॉपरली ब्लॉक करो और बाद में जो अपने पास पॉन है, मतलब क्वीन साइड के जो आपके दो पॉन है उसके सामने वाइट का एक ही पॉन रहेगा, क्योंकि कभी ना कभी यहाँ पे डी फोर पे एक्सचेंजेस होगा, ठीक है ना। सो टू वर्सेस वन होगा तो फिर आपके पास पॉन आप रोल आउट कर सकते हो। So this is the main strategy, ठीक है ना। तो वाइट को क्या ध्यान रखना है दोस्तों कि मिडल गेम में पास पॉन है, ठीक है ना, यहाँ पे आपको वाइट को मिडल गेम में थोड़ा बहुत एडवांटेज रहेगा, जबकि एंड गेम होगी तो ब्लैक को एडवांटेज चला जाएगा, क्योंकि आउटसाइड पास पॉन जो है, ठीक है ना, वो ज़्यादा डेंजरस होता है in king and pawn end game. So white क्या करना चाहेगा दोस्तों, पीसेस रखना चाहेगा और अटैक बिल्डअप करना चाहेगा, जबकि ब्लैक क्या करना चाहेगा, वाइट के पास पॉन को प्रॉपरली ब्लॉक करके बाद में अपने पास पॉन रोल आउट करना चाहेगा और कभी भी मौका मिले तो फिर किंग पे attack. So this is the main strategy. लेकिन यहाँ पे डी फोर के बाद गेम में खेला गया कैसल, और यहाँ पे ब्रायन अगर चाहे तो पॉन टू ई फोर खेल सकते हैं, लेकिन उसके बाद पॉन टू डी सिक्स और किंग्स इंडियन डिफेंस में गेम जाएगी। लेकिन ब्रायन को ब्रायन ने सोचा कि वो किंग्स इंडियन डिफेंस शायद नहीं खेलना चाहते थे, उन्होंने खेला बिशप टू एफ फोर।
और अब Bobby Fischer ने मौका देखा और मारा चौका, Gruenfeld Defense खेल दिया, पॉन टू डी फाइव। और यहाँ पे जैसे ही मैंने आपको देखा है दोस्तों, मेन लाइन है पॉन कैप्चर डी फाइव, ठीक है ना, और फिर knight capture d five, pawn to e four, knight capture c three, pawn capture c three and then pawn to c five, ये मेन लाइन है। लेकिन यहाँ पे डी फाइव के बाद गेम में वाइट ने खेला, ब्राइन ने खेला क्वीन टू बी थ्री। और दोस्तों अगर आपने अगर Bobby sorry Viswanathan Anand versus Magnus Carlsen की वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप देखी है, ठीक है ना, तो उसमें भी विश्वनाथन आनंद ने ये वेरिएशन खेला था क्वीन बी थ्री, जो कि जाना जाता है रशियन सिस्टम के नाम से, ठीक है ना, और काफ़ी डेंजरस है। और इस गेम में विश्वनाथन आनंद जी को काफ़ी मतलब पोजीशन काफ़ी अच्छी भी मिल गई थी, लेकिन बाद में मैग्नस कार्लसन जो एज यूजुअल है उन्होंने गेम ड्रॉ निकाल ली थी। लेकिन क्वीन बी थ्री और गेम में खेला गया d capture c four, the main move, queen capture c four, और यहाँ पे खेला गया पॉन टू सी सिक्स, जबकि मोर थीमेटिक है knight a six with an idea of pawn to c five, white के सेंटर पे आप कंटिन्यूस अटैक करो, ठीक है। लेकिन सी सिक्स अच्छी मूव है, कोई इतनी बुरी नहीं है। Pawn to e four, knight b to d seven, अपने पीस निकालते हो, और वाइट ने खेला रुक टू डी वन। ऑफकोर्स ये अच्छी मूव है। आप क्या कर रहे हो, ओपोनेंट की जो क्वीन है उसकी लाइन में अपना रुक क्रिएट कर रहे हो, so tactics can be possible pawn to d five खेल के कभी ना कभी। लेकिन इस गेम में अनफॉर्चुनेटली ब्रायन को ऐसा कोई मौका ही नहीं मिला। Knight to b six attacking the queen, और दोस्तों क्वीन सी फाइव खेला गया, जबकि खेलना चाहिए queen to b three. Of course जो ब्लैक है वो फिर queen sorry bishop to e six खेल सकता है, क्वीन टू सी टू, और game is open for all three result, मतलब कुछ भी हो सकता है यहाँ पे आगे चल के। लेकिन क्वीन सी फाइव, और यहाँ पे ये वाइट की जो क्वीन है वो थोड़ी ऑकवर्ड है, और आगे चल के, ठीक है ना, उसी की पोजीशन का Bobby Fischer जबरदस्त बेनिफिट लगे। गेम में खेला गया bishop g four, pinning the knight, और यहाँ पे बिशप ई टू और कैसल शायद ज़्यादा अच्छा रहता, लेकिन गेम में खेला गया बिशप टू जी फाइव। वो ये चाहते हैं अगर नाइट मूव होती है दोस्तों then simply bishop capture e seven. और दोस्तों यहाँ पे, ठीक है ना, Bobby Fischer ने जो मूव खेली उनको बोला जाता है one of the most powerful moves of all the time, और ये कहा था जोनाथन रोजवान ने, ठीक है ना। फिशर ने यहाँ पे इंजीनियस नाइट Sacrifice ऑफर किया था, वो है knight to a four. What a move, sacrificing a knight. तो दोस्तों पहले पे यहाँ पे वीडियो पॉज करो, ठीक है ना, आप खुद वेरिएशन सारे कैलकुलेट करने की ट्राई करो कि क्या होता है अगर नाइट कैप्चर ए फोर आ जाए, क्यों ये Sacrifice दिया गया है, ठीक है ना। यू हैव टू काउंट, आप काउंट करो तभी जाके आपकी गेम ज़्यादा इंप्रूव होगी।
रेडी? अगर नाइट कैप्चर ए फोर, देन दोस्तों नाइट कैप्चर ई फोर आएगा। और यहाँ से फोर मेन वेरिएशन है, जैसे कि bishop capture E seven game में खेला जा सकता है, क्वीन कैप्चर ई सेवन खेला जा सकता है, क्वीन टू बी फोर खेला जा सकता है और क्वीन टू सी वन खेला जा सकता है। सभी के आइडियाज़, ठीक है ना, और उसके लॉजिक्स मैं अभी आपको समझाऊंगा। सबसे पहले देखते हैं क्या होता है अगर bishop capture E seven, then दोस्तों हम सिंपली क्वीन मार देंगे, नाइट कैप्चर सी फाइव और अब बिशप कैप्चर डी एट जो कि फोर से, और उसके बाद knight capture on A four और बाद में बिशप टू जी फाइव क्योंकि बिशप सेव करना ज़रूरी है, और उसके बाद bishop capture F three, pawn capture F three और knight capture on B two. White के पास, सॉरी ब्लैक के पास एक एक्स्ट्रा पॉन, ठीक है ना, और वाइट के पॉन स्ट्रक्चर देखिए आप, ठीक है ना, कोई भी पॉन एक दूसरे के साथ कनेक्टेड नहीं है, so very weak pawn structure, ठीक है। सो इसीलिए this is called winning position for black, एक extra pawn and white pawn structure is totally busted. So bishop capture E seven इस पोजीशन में is just winning for black, ठीक है। अब देखते हैं queen capture on E seven दोस्तों, फिर queen to F five check, अब pawn to B four, then queen capture A four simply. और यहाँ पे अगर क्वीन कैप्चर ई फोर, ऐसा लगता है जैसे कि ब्लैक सॉरी वाइट जो है, ठीक है ना, उसने पीस रखा है, मतलब उसका पीस अभी उसने एक्स्ट्रा पीस रख लिया है और ब्लैक को अभी दिक्कत आएगी कि वो पीस कैसे रिगेन करे। लेकिन यहाँ पे आप खेल सकते हो rook F to E eight pinning the queen, और bishop E seven almost force, of course knight to E five नहीं खेल सकते, otherwise queen to D one is just checkmate. So bishop E seven और उसके बाद आप bishop capture F three, pawn capture F three और बिशप टू एफ एट और ये पिन पीस चला गया। जैसे ही दोस्तों क्वीन मूव होती है, rook capture E seven check, king to D two और उसके बाद queen capture on B four check. और यहाँ पे ब्लैक की पोजीशन है, टोटल विनिंग है। अगेन वेरी वीक पॉन्स और एक एक्स्ट्रा पॉन, ठीक है ना, और इसमें तो क्वीन भी एक्शन नहीं हुई, सो वाइट का किंग बहुत जल्दी ही फंस जाएगा। This is completely winning for black. So knight A four, knight capture A four, knight capture E four. हमने दोनों वेरिएशन देखे, bishop E seven, sorry bishop E seven देख लिया, क्वीन कैप्चर ई सेवन देख लिया। अब देखते हैं क्या होता है अगर क्वीन बी फोर, ठीक है ना, सिंपली एक्स्ट्रा पीस रख रहे हैं दोस्तों, लेकिन यहाँ पे आप खेल सकते हो नाइट कैप्चर जी फाइव, फिर नाइट कैप्चर जी फाइव और bishop capture D one, king capture D one, और हमने एक पॉन मिल गया था उसके सामने exchange मिला है, और अभी रहा हमारा दूसरा pawn bishop capture on D four. So black को क्या मिला दोस्तों, दो पॉन, ठीक है ना, और exchange. और अभी जो डिस्कवर अटैक की थ्रेट है वो तो है, इसीलिए क्वीन टू डी टू खेलना फोर्स है, और उसके बाद even bishop capture on F two. So three pawn, three pawn and exchange for a piece sacrifice, ठीक है ना, मोर देन इनफ है कि नहीं।
So this is completely winning. So queen b four possible नहीं था इस पोजीशन में। आइए देखते हैं last one, queen to c one, अगर बिशप को सपोर्ट किया जाए दोस्तों, फिर क्वीन एफ फाइव चेक और नाइट सी थ्री ऑलमोस्ट फोर्स, और अब bishop capture f three, pawn capture f three, और अब नाइट कैप्चर जी फाइव, और क्वीन एफ फाइव पे जो है वो नाइट को सपोर्ट कर रही है। सो, क्या हमने जो Sacrifice किया था पीस वो वापस मिल गया और एक्स्ट्रा पॉन भी हमारे पास आ गया, और ठीक है ना, और जो वाइट का पॉन स्ट्रक्चर है वो भी बिगड़ गया। So this is also winning position for black. So दोस्तों चारों के चार वेरिएशन में after knight a four, knight capture a four, just second, या नाइट ए फोर जो Sacrifice पीस किया, और नाइट कैप्चर ए फोर और नाइट कैप्चर ई फोर के बाद जो Black है उसकी पोजीशन टोटली विनिंग है। सो ये गेम में ब्रायन ने भी कैलकुलेट किया और उन्होंने खेला नाइट ए फोर के बाद क्वीन टू ए थ्री। तो देखिए दोस्तों कितना बढ़िया मुकाबला है, है कि नहीं। एक बंदा पीस इंजीनियस पीस Sacrifice कर रहा है, दूसरा उसको डिक्लाइन भी कर रहा है, टोटली समझ के। ज़बरदस्त मुँह है ना गेम। तो देखिए तेरह साल के जो Bobby Fischer है, ठीक है ना, वो क्या हो गए उस टाइम पे और आगे चल के वो क्या बने होंगे। गेम में खेला गया नाइट कैप्चर ऑन सी थ्री, और एट फर्स्ट ग्लांस ऐसा लग रहा है कि जैसे Bobby Fischer ने क्या किया, White को सेंटर बिल्डअप करने दिया। ऑफकोर्स यहाँ पे नाइट कैप्चर ई फोर अगर आप खेलो तो फिर बिशप कैप्चर ई सेवन आ सकता है, ठीक है ना। सो Bobby Fischer का आइडिया क्या है, यहाँ पे आपको वीडियो पॉज करना है और find the next move for black, ठीक है ना। अगेन एक ज़बरदस्त आइडिया के साथ Bobby Fischer आए और ब्रायन ने वही सोचा, उन्होंने भी अच्छा सोचा, ठीक है ना, और उन्होंने भी अच्छा खेला, लेकिन ऑलमोस्ट गेम अब हाथ से निकल रही है। रेडी, गेम में खेला गया नाइट कैप्चर ई फोर, और प्रैक्टिकली दोस्तों Black क्या कर रहा है, exchange Sacrifice कर रहा है, क्योंकि बिशप कैप्चर ई सेवन, और अगर आप रुक ई एट खेलोगे तो फिर bishop capture on simply d eight, और ये White की सॉरी Black White की पोजीशन अच्छी हो जाएगी, ठीक है ना। सो बिशप कैप्चर ई सेवन, तो प्रैक्टिकली आप क्या कर रहे हो, exchange Sacrifice. यहाँ पे खेला गया क्वीन टू बी सिक्स, वो दोस्तों ब्रायन ने खेला बिशप टू सी फोर, उन्होंने exchange Sacrifice नहीं लिया, तो वो भी हमें देखना पड़ेगा कि उन्होंने exchange Sacrifice क्यों नहीं लिया। तो काफ़ी थ्रिलर है कि नहीं। So bishop capture on f eight अगर आता है दोस्तों, फिर bishop capture f eight attacking the queen, और अगर queen b three then knight capture c three, what a brilliant move. आप क्वीन कैप्चर सी थ्री नहीं खेल सकते, otherwise bishop to b four wins the queen. So इसीलिए आपको क्वीन कैप्चर बी सिक्स खेलना पड़ेगा, ठीक है। उस केस में पॉन कैप्चर ऑन बी सिक्स, और आप सोच रहे हो क्या यार इसमें क्या मिला, सिर्फ एक ही पॉन मिला है, ठीक है ना। लेकिन दोस्तों यहाँ पे दिक्कत है, White का रुक अटैक है। सो रुक ए वन, आप चाहे तो यहाँ पे दूसरा पॉन भी आपको मिल सकता है, लेकिन उस तरह से नहीं।
आप चाहे तो पहले बिशप कैप्चर एफ थ्री खेल सकते हो, लेकिन rook to E eight check, king D two, knight E four check, king C two और अब knight capture F two attacking the rook. और रुक जी वन जाने के बाद आप खेल सकते हो बिशप टू एफ फाइव चेक। और यहाँ पे दोस्तों इस पोजीशन को आप खुद स्टडी कर लो, दो एक्स्ट्रा पॉन, ठीक है ना, फॉर अ Sacrifice exchange. और यहाँ पे अभी जो वाइट है उसको अपना बिशप निकालने में भी दिक्कत आ रही है। आई मीन लास्ट मूव खेला जा सकता है bishop to C four for example, ठीक है ना, चेक सेव करने के बाद, लेकिन गेम जो है उसमें ब्लैक की पोजीशन कंप्लीटली डोमिनेटिंग रहेगी। For example bishop to C four अब खेले, जस्ट अ सेकंड, या किंग बी टू ब्लैक की मूव है, सो ब्लैक खेल सकता है for example bishop D six, just is just as random random line, ठीक है ना। सो बिशप डी सिक्स, और अगर आप बिशप सी फोर खेलो दोस्तों देन पॉन पुश, और अब बिशप टू बी थ्री, और अब रुक टू ई टू। तो क्या कमाल का अटैकिंग पोजीशन है Bobby Fischer जी की, है कि नहीं। यहाँ पे ऑलमोस्ट अब king to C three force, और उसके बाद knight to E four check, king यहाँ पे, और अब चाहे तो आप knight to B six bishop का चेक। और दोस्तों वाइट की सॉरी ब्लैक की पोजीशन है और जस्ट डोमिनेटिंग, कमाल की पोजीशन है, है कि नहीं। सो, इसीलिए बिशप कैप्चर एफ एट जो है वो पॉसिबल ही नहीं था। सो, गेम में खेला गया बिशप टू सी फोर, और अब knight capture C three, the same idea, अगर क्वीन कैप्चर सी थ्री आता है दोस्तों फिर रुक टू ई एट, ठीक है ना। आप चाहे तो ये रुक ले सकते हो या फिर रुक ए टू ई एट भी ले सकते हो, दोनों में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और उसके बाद queen E three almost force, आपको बिशप सेव करना है, ठीक है ना। उसके बाद क्वीन टू सी सेवन, और यहाँ पे चाहे तो वाइट जो है वो कैसल कर सकता है, ठीक है ना, लेकिन उसके बाद शायद pawn capture, bishop capture F three या फिर even rook capture on E seven, और ब्लैक की पोजीशन इज जस्ट विनिंग, एक extra pawn, this is more than enough. So knight capture C three, और गेम में खेला गया बिशप टू सी फाइव। और दोस्तों जब ये पोजीशन चेस मास्टर्स देख रहे थे, ठीक है ना, मतलब जो भी मास्टर्स थे उस टाइम पे वो देख रहे थे, तो उनको यही लग रहा था कि now white is completely winning, क्योंकि आप क्या कर रहे हो दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से बिशप हटा दिया, दैट मीन्स आपके आइडियाज़ क्या है कि क्वीन पे अटैक है, अगर क्वीन में मूव करता हूँ then knight would be hanging, ठीक है ना, और बिशप अभी सेवन पे नहीं है तो मेरा बिशप जाने वाला है नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे सबको ऐसा ही लग रहा था कि जो वाइट है वो विनिंग हो रहा है क्योंकि वो आपकी नाइट हैंगिंग है। सो Bobby Fischer ने खेला rook F to E eight, king F one. और दोस्तों यहाँ पर जो मूव आई, ठीक है ना, उसको आप मूव ऑफ द सेंचुरी भी बोल सकते हो क्योंकि ये गेम उसी के लिए फेमस है। सो दोस्तों प्लीज़ यहाँ पर वीडियो पॉज करो और देखो कि क्या आप मूव ऑफ सेंचुरी फाइंड कर सकते हो। ज़बरदस्त मूव है, कमाल की मूव है, जस्ट माइंड ब्लोइंग, आप सोच नहीं सकते ऐसी मूव है। अगर आपने गेम देखी है तो ठीक है, आप फाइंड कर लोगे, otherwise this is really really difficult to find. Brilliant move. Ready, bishop to E six, what a beautiful bishop. पूरी queen sacrifice just to get this diagonal, ठीक है ना। और दोस्तों जिस किसी ने भी मेरा विंड मिल का अटैक देखा है उनको पता चल गया होगा अब कि यहाँ पे, ठीक है ना, बिशप कैप्चर बी सिक्स अगर आप मारते हो, जो कि गेम में हुआ, फिर ब्लैक को मिल जाएगा विंड मिल अटैक। लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए तो वाइट के पास और कोई ऑप्शन ही नहीं था। Bishop to E six, what a brilliant move, sacrifice queen just to get this diagonal, ठीक है। यहाँ पे गेम में खेला गया बिशप कैप्चर बी सिक्स, लेकिन हमें कुछ और वेरिएशन है जो सोचने चाहिए। एक, अगर बिशप कैप्चर ई सिक्स आता है तो क्या होता है। फिर दोस्तों queen to B five, smoother mate आ जाएगी, king to ji one force अगर ई वन पे आता है then simply queen G two, sorry queen E two is mate, so king G one. और यहाँ पे दोस्तों अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको दिखा देता हूँ smoother mate, knight E two, king F one, और अब knight G three double check queen और नाइट का, king G one, queen F one, again queen sacrifice, उसको मारना फोर्स है after rook capture F one, knight to E two is checkmate. So ये भी पॉसिबल नहीं था कि बिशप कैप्चर ई सिक्स खेला जाए। सो, और क्या, क्वीन कैप्चर सी थ्री, और यहाँ पे आप सोच सकते हो यार क्वीन कैप्चर सी थ्री खेला गया, बिशप कैप्चर अगर सी फोर आता है then queen capture, queen capture C four, तो वाइट को तो पीस एक्स्ट्रा मिल गया, अब क्या चाहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे pinning and winning, pinning and winning मतलब क्वीन कैप्चर सी फाइव, और अभी जो एक क्वीन है वो तो पिन है, D capture C five, bishop capture on C three, bishop capture on E six, rook capture on E six, और ब्लैक के पास एक extra pawn. So this is also winning, ठीक है ना। आप यहाँ पे ये मत सोचो कि रुक टू डी सेवन खेला जा सकता है just to win a pawn, because हम खेल सकते हैं rook E eight threatening checkmate, ठीक है। सो इसीलिए पॉन टू में भी जी थ्री खेलना पड़ेगा और उसके बाद आप सिंपली अपना पॉन सेव कर सकते हो और एक extra pawn. So master level पे this is completely winning. So game में खेला गया बिशप कैप्चर बी सिक्स, क्वीन को मार दिया, और अब आया Bishop capture c four check, king to g one, knight e two check, again bishop sorry king to f one. और दोस्तों यहाँ पे कमाल की बात यह है कि नॉर्मली टू पीसेस से विंड मिल अटैक देखते हैं, लेकिन यहाँ पे थ्री पीसेस की वजह से विंड मिल अटैक पॉसिबल है, क्योंकि जो ई वन वाला स्क्वायर है, ठीक है ना, वो रुक ने मतलब रुक ने उस पर कंट्रोल किया हुआ है, ब्लैक का जो रुक है ई एट पे उसने। यहाँ पे दोस्तों अगर रुक टू डी थ्री आप खेलते हो, सॉरी मतलब किंग एफ वन के बाद knight capture d four check, और अब अगर आप रुक टू डी थ्री खेलते हो, आप ये सोच रहे हो कि मैं exchange दे देता हूँ तो यहाँ पे मुझे कोई दिक्कत नहीं है, है कि नहीं, आप ये खेल सकते हो ना। लेकिन फिर दोस्तों एक कैप्चर बी सिक्स आएगा और वाइट की क्वीन पे पहले अटैक होगा। सो पहले वाइट को क्या करना पड़ेगा, अपनी क्वीन जो है उसको सेव करना पड़ेगा, क्योंकि अदरवाइज अगर आप यहाँ पे ऐसा खेलते हो कुछ जैसे कि queen capture on eight, then simply हम भी खेल सकते हैं रुक कैप्चर ऑन एट, और इवन इवन हम ये भी खेल सकते हैं that bishop capture on d three is check, और उसके बाद किंग अगर मूव होता है then rook capture on eight, so this is winning. So इसीलिए ए कैप्चर बी बी सिक्स के बाद वाइट को क्वीन सेव करना पड़ेगा और क्वीन सी थ्री, ठीक है, और यहाँ पे knight capture f three, again आपकी क्वीन पे भी अटैक है, ठीक है ना। सो आप जो है वो मेरा यहाँ पे सी फोर वाला बिशप मारने की ट्राई कर सकते हो, लेकिन फिर rook to e one is checkmate. So what a brilliant tactics game में, क्या टैक्टिक्स आ रही है क्वीन Sacrifice देने के बाद, ठीक है ना दोस्तों। तो देखिए कि Bobby Fischer ने कितना काउंट किया था, ठीक है ना। हमें तो एक ओनली मूव फाइंड करती करनी, जब काउंट करनी होती है तभी दिक्कत आती है दोस्तों, तो ये उन्होंने कितना डीपली काउंट किया होगा। और दोस्तों इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना, जो आप और हम ना कर सके, सिर्फ it is question of hard work, ठीक है, हार्ड वर्क करो बस सब कुछ हो जाएगा। So king f one knight capture d four, और उसके बाद रुक टू डी थ्री भी नहीं खेला जा सकता। सो किंग टू जी वन, और यहाँ पे knight e two check, king f one, और अब knight to c three check, king g one, और अब ए कैप्चर बी सिक्स। सो पहले क्वीन पे अटैक और उसके बाद हम खेलना चाहते हैं नाइट कैप्चर डी वन, ठीक है ना, अगर मौका मिला तो। और उस पोजीशन में आप खुद देख लो दोस्तों कि क्या क्या अच्छा होगा। मतलब यहाँ पे जो वाइट का रुक है एच वन पे वो टोटली वीक, मतलब यहाँ पे बेचारा चल ही नहीं रहा, कहाँ क्या कर रहा है। So this is down, so एक रुक निकाल दो, दूसरा रुक हम कभी भी कैप्चर कर लेंगे तो वो निकाल दो। तो क्वीन और नाइट के सामने ब्लैक के पास कितने पीसेस है दोस्तों, two rooks and three pieces. So this is completely dominating and winning position. Queen b four game में खेला गया, और यहाँ पे आप चाहे तो नाइट कैप्चर डी वन और उसके बाद क्वीन कैप्चर सी फोर, उसमें भी ब्लैक की पोजीशन अच्छी रहेगी। लेकिन फिशर जो है, ठीक है ना, उन्होंने डिसाइड किया उनको कुछ नहीं देना है, तो उन्होंने खेला रुक टू ए फोर। और यहाँ पे सारे ब्लैक के पीसेस देखो कितने कोऑर्डिनेटिंग है एक दूसरे के साथ। Queen capture b six force और अब नाइट कैप्चर डी वन, और अब फिशर जी को क्या मिल गया है, Rook two bishop and a pawn for sacrifice queen. तो कितने पॉइंट्स मिले दोस्तों? Rooks and two bishop 11 plus a pawn 12, उसके सामने 9 पॉइंट्स गए हैं। सो पॉइंट्स के हिसाब से भी ये विनिंग है, लेकिन ओवरऑल जो पोजीशन है, ठीक है ना, उसमें भी ब्लैक की ये पोजीशन काफ़ी विनिंग है, क्योंकि ये रुक जो एच वन है वो बेकार सा पीस पड़ा हुआ है ऐसे ही। So this is completely winning at master level. लेकिन जो फिनिशिंग थी वो भी ज़बरदस्त थी Bobby Fischer की। H three, rook capture A two, next move में नाइट कैप्चर एफ टू भी खेल सकते हैं, किंग एच टू और अब नाइट कैप्चर एफ टू। तो एट लास्ट फाइनली जो वाइट का रुक है वो निकला, रुक टू ई वन और फिशर ने वो रुक exchange किया, रुक कैप्चर ई वन और अब queen to D eight check, bishop F eight check save किया, उसके बाद नाइट कैप्चर ई वन। और अब आहिस्ता आहिस्ता फिशर जी, ठीक है ना, अपने पीस को सेंट्रलाइज पहले कर रहे हैं, जी टू पे अटैक कर रहे हैं, ठीक है, और नाइट मूव होगी तो जी टू पे फिर प्रेशर बनेगा और रुक कैप्चर जी टू के बाद पोजीशन टोटली डोमिनेटिंग हो जाएगी ब्लैक की। सो इसीलिए knight to F three, knight to E four, देखिए जी थ्री स्क्वायर है उसको कंट्रोल किया। और प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि किंग जी सेवन और बिशप डी सिक्स खेलना चाहते हैं और उसके बाद simply rook to A one, checkmates checkmates. So queen to B eight, attacking this B seven, pawn to B five, ठीक है ना, कुछ नहीं देना चाहते, बस वो बोल रहे हैं दिस इज कंप्लीटली विनिंग, मुझे कोई दिक्कत ही नहीं, मेरे पास काफ़ी मटेरियल है। पॉन टू एच फोर और अब pawn to H five, knight E five और अब king G seven. Pin break किया और नेक्स्ट मूव में खेलना चाहते हैं बिशप टू डी सिक्स और उसके बाद bishop capture on E five, king to G one और यहाँ पे बिशप टू डी सिक्स भी खेला जा सकता है दोस्तों, लेकिन वो फिशर थे, उन्होंने कुछ और सोचा, उन्होंने खेला बिशप टू सी फाइव चेक और अब किंग टू एफ वन। आप चाहे तो किंग टू एच टू खेल सकते हो दोस्तों, लेकिन उसके बाद knight D two, king G three, ठीक है ना, और knight F one check, king F four और बिशप ई थ्री चेकमेट। है कि नहीं कमाल की लाइन। सो बिशप सी फाइव और किंग एफ वन खेला गया और दोस्तों यहाँ से, ठीक है ना, फाइव मूव्स में मैट है। वैसे फिशर जी ने सिक्स मूव लगाई, लेकिन यहाँ से फाइव मूव्स में मैट है। रेडी? यहाँ पे आपको खेलना चाहिए रुक एफ टू चेक और उसके बाद किंग ई वन और simply mates check check check, sorry king C one check, king B one और अब रुक एफ वन चेकमेट। लेकिन फिशर जी ने कुछ और तरीके से मेट की, किंग एफ वन बाद में knight to G three check, King E one, bishop to b four check, king d one, bishop to b three check, king c one, knight to e two check, king b one, knight to c three check, और अब king c one and then rook to c two checkmate. So दोस्तों क्या कमाल की गेम है, कैसी लगी आपको गेम, है कि नहीं? बहुत ही ज़बरदस्त। तो इसीलिए दोस्तों ये गेम है, ठीक है ना, वो game of century कहीं जाती है, कहीं जाती है। और क्या खेला था Bobby Fischer ने जब वो सिर्फ तेरह साल के थे, ठीक है ना। The most famous chess player of the world and the most famous chess game of this century, brilliant game. So दोस्तों मुझे आशा है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।